Hello everyone, welcome to Padho India. आज मिशन बुनियाद में हिंदी कहानियाँ में हम करेंगे कहानी चीकू दुकानदार। शुरू करते हैं इस कहानी को पढ़ना। चाचा जी किसी काम से बाहर गए हुए थे। चीकू दुकान संभाल रहा था। देखिए, ये है लड़का चीकू जो दुकान संभाल रहा है। वापस आकर उन्होंने देखा कि चीकू अच्छे से दुकान संभाल रहा है। और फिर देखिए क्या हुआ, उन्होंने खुश होकर चीकू को टॉफ़ी लेने के लिए कहा। चाचा ने खुश होकर कहा कि चीकू तुम टॉफ़ी ले सकते हो। देखें फिर चीकू ने क्या कहा। चीकू बोला, आप ही दे दीजिए। चाचा जी ने मुट्ठी भर टॉफ़ियाँ निकाली और चीकू को दे दी। फिर चाचा जी ने पूछा, तुमने खुद टॉफ़ियाँ क्यों नहीं ली? चीकू ने कहा, मेरी मुट्ठी आपसे छोटी है, आपकी मुट्ठी में मुझे ज़्यादा टॉफ़ियाँ मिल गईं। देखिए चीकू कितना समझदार बच्चा है। कहानी तो पढ़ ली है हमने, अब इस कहानी के प्रश्न उत्तर भी कर लेते हैं। प्रश्न एक देखिए, कहानी में आए हुए अपने मनपसंद शब्दों को नीचे दिए गए स्थान पर लिखिए। इस कहानी में जो शब्द मुझे अच्छे लगे वो है टॉफ़ी, चीकू, खुश, बाहर, संभाल, दुकान, मुट्ठी और टॉफ़ियाँ। प्रश्न दो, चाचा जी की दुकान में कौन-कौन सी चीज़ें होंगी, सोचिए और उनके नाम लिखिए। चाचा जी की दुकान में चिप्स भी हो सकते हैं, बिस्कुट, चॉकलेट भी होंगे, दाल, चावल, आटा, नमक, चीनी, कुरकुरे भी होंगे, मैगी भी होगी, कोल्ड ड्रिंक और पेंसिल भी होंगी। प्रश्न तीन देखिए, समझिए और पूरा कीजिए। दुकानदार, शानदार, यानी हमें अब जो शब्द दिए गए हैं इनके आगे दार दार लिखना है। लिखते हैं शानदार, हवलदार, मालदार, किराएदार और लेनदार। प्रश्न चार पे आते हैं, चीकू ने खुद टॉफ़ियाँ क्यों नहीं लीं? बच्चों इसका उत्तर है, चीकू का हाथ चाचा जी के हाथ से छोटा था और उसके हाथ में कम टॉफ़ियाँ आती, इसीलिए चीकू ने खुद टॉफ़ियाँ नहीं लीं। प्रश्न पाँच, चीकू की जगह पर आप होते तो क्या करते? मैं अपने दोनों हाथों की मुट्ठी टॉफ़ियों से भर लेता। मैं ऐसा ही करता कि मैं अपने दोनों हाथों की मुट्ठियों में टॉफ़ियाँ ले लेता।